हेलो स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट देखो numericalsonelectricpower। Question first है, a heater is rated as 220 volt 880 watt. What is the current drawn by the heater when connected to a 220 volt AC mains? Calculate resistance of the heater. ठीक है, एक हीटर है जिसके ऊपर लिखा हुआ है 220 वोल्ट 880 वाट, यानी कि इसकी जो पावर है वो क्या है, 880 वाट हीटर की, और ये 220 वोल्ट पे जो है वर्क करता है। Okay, when the current drawn by the heater then connected to 220 volt AC mains. ठीक है, ये जो करंट है हमें फाइंड आउट करना है कि कितना करंट इससे हमें मिलेगा, कितना करंट इसके अंदर फ्लो करेगा। Calculate resistance of the heater, और साथ में क्या करना है, इसका रेजिस्टेंस भी हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो है करंट ड्रॉ यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। तो गिवन क्या क्या है यहाँ पे, सबसे पहले तो है power given, power equal to क्या है 880 वाट। ठीक है, यूनिट से पता लग जाएगा कि जो वाट यूनिट में होगा वो पावर होगी, watt, kilo watt, okay, megawatt, इस तरह से। वोल्टेज कितनी है, वोल्टेज एक 220 वोल्ट। ओके, वोल्टेज ज़्यादातर इतनी ही वोल्टेज मिलेगी क्योंकि इंडिया में हमारी 220 वोल्टेज आती है। ओके, तो करंट ड्रॉन हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है, करंट I. Okay, तो पावर का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, power is equal to voltage into current, ये फॉर्मूला हमें पता है। ठीक है, तो it means I will be equal to power upon voltage. Power हमारे पास है कितनी, 880, वोल्टेज कितनी है 220, डिवाइड करोगे कितना आएगा, 4 ampere. Okay, this is the value for current. Now find out resistance. Resistance simply Ohm's law से फाइंड आउट कर लेंगे। R is equal to V upon I होता है। वोल्टेज कितनी है 220, करंट हमने फाइंड आउट किया 4, 4 से डिवाइड कर दो 55 ओम। ओके, तो ये तो सिंपलेस्ट Numerical है जो सिंपली फॉर्मूला पुट करो और सोल्व हो जाएगा। ओके, सेकंड question है बच्चों, इसके अंदर देखो, an electric bulb rated 500 watt, यानी पावर है 500 watt, at 100 volt is used in a circuit having a 200 volt supply. ठीक है, जो बल्ब है वो एक सर्किट के अंदर लगाया हुआ है जिसके अंदर कितनी वोल्टेज सप्लाई आ रही है, 200 वोल्ट की। What resistance must be put in series with the bulb so that bulb delivers 500 watt. यानी ये पूछा हुआ है कि बल्ब के साथ हम कितना रेजिस्टेंस और लगाएँ सीरीज में ताकि जो बल्ब है हमें 500 वाट की पावर दे। ओके, तो देखो इसके अंदर रेजिस्टेंस कितना लगाना चाहिए ये पूछा हुआ है। तो अब, अब कितना बल्ब है, रेजिस्टेंस कितना है बल्ब का, ये पहले फाइंड आउट करो। अगर हम रेजिस्टेंस को डिनोट करें आर से, ठीक है, तो बल्ब का रेजिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो पावर डिलीवर्ड इन्होंने पूछी हुई है, Bulb delivered 500 watt है ना, तो पावर डिलीवर्ड पूछी हुई है, तो पावर कितना होता है, वी स्क्वेयर बाई आर होता है, ठीक है। अगर यहाँ से हम रेजिस्टेंस फाइंड आउट करें तो कितना आएगा, V square by P. Okay, V कितना है वोल्टेज बल्ब के ऊपर, बल्ब, अ, कितने वोल्ट पे दे रहा है, 100 वाट पे, 100 वोल्ट पे 500 वाट दे रहा है, ठीक है। हंड्रेड, हंड्रेड का स्क्वेयर अपॉन पावर कितनी है, 500, ठीक है। तो कितना हो गया ये, 100 इंटू 100 अपॉन 500, टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल, और ये कितना आ गया 20। इट मीन्स रेजिस्टेंस कितना आ गया हमारे पास, 20 ओम। ओके, अब इन्होंने पूछा हुआ कि कितना रेजिस्टेंस और लगाए इसके साथ ताकि जो है, जो बल्ब है वो 500 वाट की जो है पावर दे। ओके, कितनी सप्लाई पे, 200 वोल्ट की सप्लाई पे। तो कितना रेजिस्टेंस और लगाए उसको हम यहाँ पे मान लेते हैं आर डैश। ओके, अगर 20 में हम आर डैश सीरीज में लगा दें तो टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, R dash plus 20। Okay, let R dash resistance put in series with bulb. Okay, अगर इसके साथ हम आर डैश सीरीज में रखेंगे तो टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा इन द सर्किट, कितना हो जाएगा, बल्ब का 20 है, साथ में हमने लगा दिया R dash, 20 plus R dash ohm, इतना आ जाएगा। ओके, तो करंट कितना हो जाएगा, current in the circuit, current I will be equal to V upon R होता है, ठीक है। वोल्टेज कितनी है, अब कितनी सर्किट के अंदर कितनी वोल्टेज है, देखो ये सर्किट के अंदर वोल्टेज है, ठीक है। तो वोल्टेज आ रही है 200, रेजिस्टेंस कितना है 20 प्लस आर डैश, ओके यही होगा। तो इतना एम्पियर ये करंट आ गया। तो power delivered, power delivered at 200 volt कितनी हो जाएगी, means power delivered by bulb P is equal to current हमारे पास है, ठीक है, रेजिस्टेंस हमारे पास है, तो फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे, आई स्क्वेयर आर वाला, ठीक है। यानी पहले ये देखना होगा कि हमारे पास क्या क्या वेरिएबल है, उसके अकॉर्डिंग हम फॉर्मूला डिसाइड कर लेंगे। P equal to I square R. Power delivered by bulb कितनी हो जाएगी, P equal to I square into R. यहाँ पे आर रेजिस्टेंस है, ये बल्ब का रेजिस्टेंस हमने लिखा है क्योंकि, ठीक है, यानी आर इक्वल टू कितना है 20 ओम, तो आर की वैल्यू हमने यहाँ पे 20 ओम पुट करनी है, ना कि 20 प्लस आर डैश। ये क्यों नहीं पुट करेंगे, क्योंकि देखो ये तो हमें यहाँ पे हम पावर डिलीवर्ड बाय बल्ब निकाल रहे हैं, बल्ब ने कितनी पावर डिलीवर करी, तो बल्ब का ही रेजिस्टेंस लिखेंगे ना, उसके साथ जो सीरीज में लगाया वो थोड़ी ना लिखेंगे, ठीक है। सीरीज में लगाने के बाद करंट कितना है ये जरूर लिखेंगे। ओके, तो करंट का स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा 20, कितनी पावर डिलीवर करवानी है 500 वाट, ठीक है, तो इक्वल टू कितना हो जाएगा ये 500 के इक्वल हो जाएगा, ठीक है।
तो इट मीन्स इसको सोल्व कर दो, टू हंड्रेड इंटू स्केयर है तो two hundred into two hundred लिख दो, okay, divide by twenty plus R dash, इसका भी क्या हो जाएगा स्केयर। और यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी ट्वेंटी को हम फाइव हंड्रेड से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, ट्वेंटी को इधर ले गए, ज़ीरो से ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। ओके, तो पूरी इक्वेशन को सोल्व कर दो और आर डैश की वैल्यू हमें यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो ये थी देखो two hundred into two hundred divide by twenty plus R dash और इसका स्केयर था इक्वल टू क्या था ट्वेंटी फाइव। क्लियर। तो ट्वेंटी फाइव को इधर लेके आए अगर, two hundred into two hundred divide by twenty five equal to twenty plus R dash का होल स्केयर। ओके, तो ये कैंसिल हो रहा है देखो एट पे, ट्वेंटी फाइव एट जा टू हंड्रेड, मल्टीप्लाई कर दो sixteen hundred equal to twenty plus R dash whole square. Okay, अब देखो अगर स्केयर रूट बोथ साइड अगर हम लें तो सिक्सटीन हंड्रेड का स्केयर रूट हमें पता है, ठीक है, तो यहाँ पे लेना है हमें स्केयर रूट बोथ साइड्स, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड का square root equal to square root of twenty plus R dash का स्केयर, स्केयर से स्केयर रूट क्या होता है कैंसिल, इसका कितना आ जाएगा स्केयर रूट फोर्टी, क्योंकि फोर्टी का स्केयर ही क्या होता है सिक्सटीन हंड्रेड, तो सिक्सटीन हंड्रेड का स्केयर रूट फोर्टी। अब इसका स्केयर कैंसिल तो twenty plus R dash, it means R dash कितना आ गया हमारे पास forty minus twenty is equal to twenty ohm. तो ट्वेंटी ओम ही पहले बल्ब का रेजिस्टेंस था, यानी सीरीज में भी हमें इसके साथ ट्वेंटी ओम ही लगाना पड़ेगा। ओके, समझ में आया question? ठीक है, तो एक बार और देखो इसको देख लेते हैं, अगर किसी को कहीं से कोई भी स्टेप समझ में ना आया होगा तो वो भी आ जाएगा। ओके, देखो बच्चों क्या कह रहा था इसमें कि इलेक्ट्रिक बल्ब जो था उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है फाइव हंड्रेड वाट एट हंड्रेड वोल्ट लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन उसको किस सर्किट के अंदर लगा दिया, जहाँ पे टू हंड्रेड वोल्ट की सप्लाई आ रही है ऐसे सर्किट के अंदर लगा दिया, ठीक है। तो इन्होंने पूछा है कि फाइव हंड्रेड, अब टू हंड्रेड में लगाने के बाद जो है पावर तो उसकी अलग हो जाएगी ना, ठीक है, तो पावर को फाइव हंड्रेड वाट देने के लिए उसके साथ हमें कितना रेजिस्टेंस और पुट करना पड़ेगा, ये यहाँ पे पूछा हुआ है। क्योंकि अगर देखो इसको टू हंड्रेड वोल्ट सप्लाई के सर्किट में लगाएँगे तो वहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज की वजह से क्या होगा, करंट भी ज़्यादा हो जाएगा, वी प्रोपोर्शनल टू आई होता है ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग, यानी ज़्यादा करंट हो जाएगा तो पावर भी ज़्यादा हो जाएगी, यानी बल्ब जो है वो तो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए क्या करना है कि उसके साथ अगर हम एक रेजिस्टेंस और लगा दें सीरीज़ में, सीरीज़ में लगाने से क्या होगा, उसका टोटल रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से करंट कम हो जाएगा और जो पावर है वो उतनी ही रह जाएगी फाइव हंड्रेड वाट। अब आया question समझ में, ठीक है। अब देखो क्या करना है, सबसे पहले पावर का फॉर्मूला लिखो वी स्क्वायर अपॉन आर। हमारे पास पावर की वैल्यू है, वोल्टेज की वैल्यू है जो कि बल्ब के ऊपर लगी हुई है, लिखी हुई है, ठीक है। तो यहाँ से रेजिस्टेंस कितना आ गया, वी स्क्वायर बाय पी।
वोल्टेज कितनी है बल्ब के ऊपर? हंड्रेड, पावर कितनी? फाइव हंड्रेड, यानी बल्ब का रेजिस्टेंस है ट्वेंटी ओम, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम एक रेजिस्टेंस और पुट कर दें, यानी कि अगर हम आर डैश रेजिस्टेंस पुट कर दें सीरीज में, तो सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया? ट्वेंटी प्लस आर डैश, ठीक है। इसको मैंने आर डैश से डिनोट कर दिया, यानी टोटल रेजिस्टेंस बन गया आर डबल डैश, किसके इक्वल है? ट्वेंटी प्लस आर डैश, ठीक है। तो जब इतना रेजिस्टेंस आ जाएगा सर्किट के अंदर तो उस टाइम पे करंट की वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो वो वैल्यू कितनी होगी करंट की? करंट कितना होता है? वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, ठीक है। यानी नए सर्किट के अंदर टू हंड्रेड वोल्ट सर्किट के अंदर अब करंट कितना होगा? वो हो जाएगा two hundred upon resistance twenty plus R dash लिखेंगे, तो ये हो जाएगा करंट हमारा, ठीक है। अब पावर डिलीवर्ड बाय बल्ब, हमें कितनी पावर चाहिए? फाइव हंड्रेड वाट, तो पावर का formula P equal to I square into R. Bulb की पावर निकाल रहे हैं तो बल्ब का ही रेजिस्टेंस लिखेंगे, ठीक है। वो जो एडिशनल लगाया है वो यहाँ पे नहीं लिखेंगे। तो आर की वैल्यू है ट्वेंटी, आई स्क्वेयर की वैल्यू, ये जो करंट आया था इसका कर दिया स्क्वेयर, इक्वल टू कितनी पावर हमें चाहिए? फाइव हंड्रेड वाट की, तो इसको फाइव हंड्रेड के इक्वल पुट करो and find out the new resistance. यहाँ तक तो कर लोगे सोल्व सारा, बहुत ईजी है, ठीक है। यानी आर डैश कितना आया हमारा, नया रेजिस्टेंस आ गया हमारा ट्वेंटी ओम, ओके।